हेलो दोस्तों, मैं हूँ अमित त्यागी और वैलेंटाइंस डे का मौका है और रोमांस हवाओं में है और ऐसी एक नई रोमांटिक जोड़ी, नई इसलिए बोलूँगा कि पहली बार दोनों साथ आ रहे हैं, कृति और शाहिद। शाहिद को तो हमने बहुत सारे रोमांटिक अंदाज में देखा था, लेकिन बीच में ये ज़रा इधर उधर एक्सपेरिमेंट करने लगे थे, लेकिन back to Shahid, I must say कि romance somewhere, you know, we love you as a romantic hero and Kriti तो अभी एक के बाद एक अलग अलग एक्सपेरिमेंट कर रही है। So Shahid, I start with you. Romantic फिल्मों से आपने शुरुआत की, but somewhere you experimented and back to the dancing, the romance, the real quintessential Shahid Kapoor we knew.
जी। ji. ji.
तो how was that back to the the typical filmi hero जो नाचता है, रोमांस करता है, you know, how was that?
Uh, हाँ, आप काइंड ऑफ सही कह रहे हैं बिकॉज हाँ, नाचना तो मैं आठ दस साल बाद नाच रहा हूँ, तो बहुत मज़ा आया नाचने में क्योंकि जेन्युइनली मुझे इस फिल्म की म्यूज़िक बहुत अच्छी लगी।
जी।
जब भी गाना आता था मुझे मन करता था नाचने का, चाहे वो लाल पीली अखियाँ हो, चाहे वो गुलाब हो, चाहे वो Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya जो टाइटल ट्रैक है हमारा।
जी।
तीनों गानों में ऐसा ग्रूव था, वाइब थी, गानों के अंदर एक फ्रेश क्वालिटी थी। तो I was looking forward. Of course me and Kriti हम पहली बार फिल्म कर रहे हैं, तो इनके साथ नाचने के लिए भी I was excited. I wanted to see कि you know how will we be together, और ये तो आई ही बहुत एक्साइटेड गानों को लेके, तो <laughs> I think we had a lot of fun. और uh, बिल्कुल ये एक लव स्टोरी है, लेकिन ये एक एंटरटेनिंग लव स्टोरी है।
जी।
इसके अंदर एक तो हाई कॉन्सेप्ट फिल्म है कि uh, कृति जो है वो एक एआई रोबोट प्ले कर रही हैं, तो काफ़ी सारा ह्यूमर और काफ़ी सारा ड्रामा वहीं से निकल के आता है।
जी। जी।
और दूसरी बात यह है कि इसके अंदर एक बहुत बड़ी टिपिकल हमारी हिंदुस्तानी फैमिली है, जो आर्यन मेरा कैरेक्टर जो जो उसकी फैमिली है, उसमें धर्म जी हैं जो मेरे ग्रैंडफादर प्ले कर रहे हैं, डिम्पल मैम है जो मेरी मासी प्ले कर रही हैं, और भी बहुत सारे बहुत ही अच्छे एक्टर्स हैं।
जी।
तो उससे भी काफ़ी सारा एंटरटेनमेंट फिल्म का निकल के आता है। तो यू नो भरी हुई पिक्चर है, इसके अंदर गाने भी हैं, कॉमेडी भी है, रोमांस है, हाई कॉन्सेप्ट है। मैडॉक यूजुअली हाई कॉन्सेप्ट फिल्में बनाते हैं और उनकी फिल्में ज़्यादातर लोगों को काफ़ी पसंद आती हैं। और ये काफ़ी एक्सेसिबल फिल्म है। इसकी जो दुनिया है वो हम सब उससे रिलेट कर सकते हैं, लेकिन उस दुनिया के अंदर ये एक ट्विस्ट की तरह आ गई है। तो I I found it very exciting and I am happy to do this genre again and excited to do something and see how you know the audience receives it.
Uh, Kriti, I जब से uh, I am just loving the way you have your career shaped up. मतलब आपने you have done everything in the, uh, this thing. That's what I think. The, I always say that Gen Z is very smart, and I think one of the smartest actresses because you have done very uh, uh, national award winning film भी कर लिए हैं. But ये जो फिल्में होती हैं हमारी, जो essential Indian cinema होता है, जहाँ पर जैसे अभी शाहिद ने डिस्क्राइब किया, ये जो फैमिली ऑडियंस वाली फिल्में होती हैं, वहाँ पर you know gamut of emotions play करना है, बट यहाँ पर एक रोबोट है, तो वो इमोशंस और वो सब, एक बहू भी है, एक वो भी है, तो how did Sifra को आपने कंसीव किया?
इन्होंने डिसाइड कर लिया कि तू बहू है।
बहू हो या नहीं है वो तो हाँ वो हरामी बहू वाला है ना उसके अंदर इसलिए।
बहुत अब देखते हैं।
हाँ, बट उसमें वो किसके बारे में बात कर रहा है वो नहीं रिवील किया है।
अच्छा, ओके, मतलब बहू तो बनोगी ना इनकी, <laughs> सासू माँ है, फैमिली है।
देखते हैं कहाँ तक जाता है मामला, वो नाइन्थ फेब को पता चलेगा। बट um, हाँ, फैमिली के बीच आई थिंक वही जैसे कि शाहिद ने बोला, बहुत she is the quirk, तो वो जो अलग एलिमेंट लेके आ रही है, नॉर्मली uh, हम जैसे इंडियन फैमिली को परसीव करते हैं और वो जैसे परसीव करती है, uh, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है।
जी।
और uh, अमेरिका से है तो वो उसके बारे में जो बन जाता है घर के अंदर कि अमेरिका से है, you know, so people are little bit mesmerised कि कोई अमेरिका से आया है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। जी।
um, और ऑब्वियसली रोबोट है तो, uh, लेकिन ये थोड़ी एआई रोबोट है तो काफ़ी एडवांस्ड है, not the kind of robots जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं अभी फिल्मों में, वो काफ़ी रोबोटिक होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
uh, ये थोड़ा एडवांस वर्जन है जो इंसानों के इतने करीब है कि आप शायद आपको पता ना चले कि ये रोबोट है या नहीं है।
Okay.
So I think that's the fun of it, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा ह्यूमन लगती है लेकिन है नहीं।
Okay.
So it was it was fun to do all these scenes. I think humans काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, काफ़ी you know उनके अंदर कुछ और चल रहा होता है, बाहर कुछ और दिखाते हैं, काफ़ी लेयर्स होती हैं। अगर आप रोबोट प्ले कर रहे हो तो आप एक्चुअली बहुत सिंपल हो, You know, क्योंकि आप ह्यूमंस की तरह कॉम्प्लिकेटेड नहीं हो।
जी। <laughs> सही कहा।
सो, वो पता था कि उसके जो बाहर चल रहा है वही अंदर चल रहा है, कुछ अंदर अलग एक लेयर नहीं है।
जी, जी। सबसे डेंजरस तो ह्यूमन बीइंग्स ही होते हैं।
True that.
जी। शाहिद, कृति को आपने how do you see her growth as an actress, you know, how you see her working for the first time, that's what I am asking you. कैसे देखा आपने या कैसे इन्होंने अपना करियर, मैंने कहा कि काफ़ी इन्होंने हर तरह का गैमेट कर लिया, तो how do you look as a senior her career graph?
I, I think Kriti is really coming into her own. वो अब, uh, you know, काफ़ी संभल गई हैं। I think अब वो अपने आप को भी समझ चुकी हैं एज एन एक्टर। उनके अंदर एक you know ठहराव और कॉन्फिडेंस आया है और वो अब, uh, स्ट्रॉन्ग डिसीजंस ले रही हैं अपने करियर को। शुरुआत में क्या होता है, जो मिलता है वो आप करते हो कुछ हद तक, फिर but I think now she is reach that stage where वो अब confidently she is taking strong strides forward in directions that she wants to. उनको क्या करना है उनके मन में वो भी काफ़ी स्ट्रांगली है। और, uh, सो आई थिंक बड़ा अच्छा टाइम था हमारे कोलैबोरेशन के लिए। It was a good time for us to collaborate together और मैं, uh, I was looking forward to collaborate with her. और, uh, uh, you know, जब हमने फिल्म पे काम किया तो पहले दिन से हमारा you know बहुत रिदम आसानी से बैठा और बहुत नेचुरल फील हुआ और पूरी फिल्म हमने बहुत इंजॉय करके बनाई है। प्रमोशंस भी हम थक गए हैं, बहुत थक गए हैं, लेकिन फिर भी हम इंजॉय कर रहे हैं। हमें जब भी मौका मिलता है we try and have a good time and enjoy ourselves. I think she has my back, I definitely have her back, and, uh, I think we're a good team.
Shahid Kapoor के आपको मतलब इश्क विश्क से लेकर अब तक इन्होंने इतने रेंज किया है, कौन सा वाला शाहिद आपको पसंद है, जो रोमांस करता था, डांस करता था, या जो इन्होंने बहुत ही जैसे हैदर टाइप रोल्स भी किए हैं, एंड इनकी वेब सीरीज फर्जी में इन्होंने कमाल किया, तो which Shahid you like the most? His dancing, his you know बहुत ही सीरियस रोल्स भी किए हैं इन्होंने।
That's a very tricky question because, uh, I like many colors of him. I feel कि, uh, कमीने में इन्होंने जो काम किया मुझे, मुझे पर्सनली बहुत, uh, एज एन एक्टर बहुत इंस्पायरिंग लगा। I feel कि, um, डबल रोल को इस तरह से करना, इतना कन्विंसिंगली करना, uh, एंड वो जो वो सर्क ऑफ
फकुफा।
फर्क ऑफ <laughs> so I feel कि वो बहुत कन्विंसिंगली, uh, uh, you know play करना, it's, it's really challenging. And I think, I think कि ये जो भी रोल करते हैं ये बहुत पूरी तरह से घुस जाते हैं उसके अंदर, which is what I like. Like he doesn't leave any stone unturned, he doesn't leave any scope of you know, um, कि यार नहीं यार थोड़ा और बेटर कर सकता था। So I think, um, I like people who are like very very driven and very, um, almost obsessive with what they're doing in that moment, you know, and, uh, he is like that. इनको, uh, you know, बहुत पर्टिकुलर हैं, इनको चीज़ें परफेक्ट चाहिए, इन्हें छोटी-छोटी डिटेल्स पे इनका ध्यान जाता है। I think as an actor also you, uh, uh, then you know sort of pay attention to the smaller things that might be small for someone else but not for you.
ji ji
Uh, and I think I really like that about him, uh, even when it comes to a film like this. किसी को लग सकता है कि हाँ ठीक है यार सिंपल, सिंपल रोल है, बट सिंपल सीन्स को अलाइव बनाना सबसे मुश्किल होता है।
जी।
जिन सीन्स में ज़्यादा कुछ है नहीं, uh, उनको आप और बेटर कैसे बनाओगे कि वो इतना वॉचेबल हो जाए कि एक्चुअली उसमें कुछ मैजिक निकल आए। So I, I really, I, I do like this, uh, I don't like the word chocolate boy, but I do like this romantic hero vibe of his also. I think he does it very well.
I remember Ishq release हुई थी, उस ज़माने सोशल मीडिया नहीं होता था। शाहिद कपूर का नंबर मैंने फ़ोन करा इनको कि मैंने कहा Shahid we loved you, star is born, and now I see his career and I remember the day I saw Ishq Vishk and I started my career at that time, and now we have star Shahid Kapoor. <laughs>
और आप भी 20 साल से हो यार, so congratulations to us.
To us millennials and Gen Z.
<laughs>
<laughs> तो बस जाते आते, बहुत आप दोनों के फैंस क्लब बहुत एक्टिव है। जाते आते what you have to say, Valentine Day message from both of you, from Sifra and Aryan for Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya Re.
Uh, मुझे ऐसा लगता है कि प्यार में ना कोई लॉजिक नहीं होता है। सो, uh, आई फील दैट हमारी फिल्म जो है एक ह्यूमन को एक रोबोट के साथ प्यार हो जाता है, काफ़ी क्वर्की कॉन्सेप्ट है, uh, लेकिन जब आप फिल्म देखोगे you would really want that to happen, and it's got a lot of entertainment, it's got a lot of comedy, uh, family, और इस वैलेंटाइंस डे खाली वैलेंटाइन के साथ नहीं यार, पूरी फैमिली के साथ मनाओ। So ninth of February in theatres.
Well well, हमारी फिल्म में हमने you know कहते हैं कि ज़िंदगी में रोमांस को ढूंढते रहना चाहिए और uh, आप चाहें तो किसी भी चीज़ को रोमांटिसाइज कर सकते हैं और इन अ टाइम जब रोमांटिक फिल्म्स थोड़ी कम बन रही हैं, हमने एक हाई कॉन्सेप्ट फिल्म को ली लिया और उसे भी रोमांटिसाइज किया है कि जैसा इन्होंने कहा कि प्यार प्यार होता है और जब हो जाए तो हो जाता है।
जी। जी।
तो अगर आप उस रोमांस को फील करना चाहते हैं जो थोड़ा सा इलॉजिकल और थोड़ा सा उलझा हुआ लग रहा है, तो please come to the theatres on the ninth of Feb to watch our film Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya.
Thank you so much and both of you rock and we want see आप दोनों को एक साथ और काम करना चाहिए। And all the best, all the best
Hopefully.
Thank you,
Thank you, thank you, thank you.
and love you both of you. Thank you so much.
thank you ma'am.